जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको कुछ राशियों की जानकारी दूंगा और कुछ महत्वपूर्ण बातें भी आपको बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से सुनें। स्त्री और पुरुष संतति प्राप्ति की कामना के लिए विवाह करते हैं। वंश परंपरा की वृद्धि के लिए एवं परमात्मा को श्रुति रचनात्मक सहयोग देने के लिए ही आवश्यक भी है। पुरुष पिता बनकर तथा स्त्री माता बनकर ही पूर्णता का अनुभव करते हैं। धर्मशास्त्र भी यही कहते हैं, संतानहीन व्यक्ति के यज्ञ, दान, तप व अन्य सभी कर्म निष्फल हो जाते हैं। महाभारत के शांति पर्व में भी कहा गया है कि पुत्र ही पिता को पुत नामक नरक में गिरने से बचाता है। मुनिराज अगस्त ने संतानहीनता के कारण अपने पितरों को अधोमुख स्थिति में देखा और विवाह करने के लिए प्रवृत्त हुए। प्रश्न मार्ग के अनुसार संतान प्राप्ति की कामना से ही विवाह किया जाता है, जिसमें, जिससे वंश वृद्धि हो और पितृ प्रसन्न हो। अगर पितृ प्रसन्न हो गए तो इंसान की हर मनोकामना पूरी हो जाती है। प्राचीन फलित ग्रंथों में संतान सुख के विषय पर बड़ी गहनता से विचार किया गया है। भाग्य में संतान सुख है या नहीं, पुत्र होगा या पुत्री अथवा दोनों का सुख प्राप्त होगा, संतान कैसी निकलेगी, संतान सुख कब मिलेगा और संतान सुख प्राप्ति में क्या बाधाएं हैं, इनका क्या उपचार है, इन सभी प्रश्नों का उत्तर पति और पत्नी की जन्म कुंडली के अध्ययन से किया जाता है। जन्म कुंडली और चंद्र कुंडली में बलि हो, उससे पांचवें भाव से संतान सुख का विचार किया जाता है। भाव स्थिति राशि व उसका स्वामी भाव कारक बृहस्पति और उससे पांचवें भाव तथा सप्तमांश कुंडली, इन सभी का विचार संतान सुख के विषय में किया जाना अति आवश्यक होता है। पति एवं पत्नी दोनों की कुंडलियों का अध्ययन करके ही किसी निष्कर्ष पर निकला जा, निकलता, निकला जाता है। पंचम भाव से देखा जाता है कि संतान का योग कैसा है, उससे तीसरे भाव में दूसरे स्थान का और उससे तीसरे भाव में तीसरी संतान का, और इसी क्रम से सभी संतानों का सुख विचार किया जाता है। कई बार ऐसा होता है कि शीघ्र ही संतान की प्राप्ति हो जाती है, कई बार संतान प्राप्ति में काफी अड़चनें आती हैं। पितृदोष के कारण, शारीरिक कमी के कारण भी संतान सुख में परेशानी आती है। जिनको भी संतान सुख चाहिए उनको कुछ उपाय जरूर करने चाहिए।
संतान सुख चाहने वाले व्यक्ति को उपाय करना चाहिए कि उनके ऊपर ग्रहण की शुभ स्थिति हो, यानी दृष्टि जो है शुभ हो। अगर किसी ग्रह की नीच स्थिति होती है और गुरुहीन भावना में होते हैं, तब संतान प्राप्ति में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सर्वप्रथम पति और पत्नी की जन्म कुंडली से संत उत्पत्ति की क्षमता पर विचार किया जा, जाता है। जातक देश मार्ग तथा फल दीपिका के अनुसार पुरुष की कुंडली में सूर्य स्पष्ट, शुक्र स्पष्ट और गुरु स्पष्ट का योग करें, यानी यह ग्रह बहुत ही स्पष्ट होने चाहिए। अगर यह ग्रह नीच हो तो संतान प्राप्ति में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अब आपको एक चीज का विचार रखना चाहिए, इन ग्रहण को बलि करने का उपाय करना चाहिए। प्रति सोमवार की सोमवार को प्रति सोमवार की सोमवार को भगवान शिव जी की पूजा करने से शीघ्र ही संतान प्राप्ति के योग बन जाते हैं। जिनके भी संतान प्राप्ति में योग में अड़चन आ रही है, उनको शिव जी की पूजा करनी चाहिए। शिव जी की पूजा, सोमवार के व्रत, यह सभी संतति प्राप्ति में सहयोग करते हैं। पितरों का पूजन, पितरों का पूजन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। जो लोग पितरों का पूजन करते हैं, देव पूजन करते हैं, उनकी मनोकामना शीघ्र पूरी हो जाती है। 2021 में मेष राशि, वृषभ राशि दोनों के संतान प्राप्ति के योग हैं। 9 राशि ऐसी हैं जिनके घर में जल्दी ही खुशी आएगी, यानी संतान की प्राप्ति होगी। और 2 राशि ऐसी हैं जिनके योग में थोड़ी सी अड़चन आ सकती है। मेष राशि वाले, वृषभ राशि वाले, mithun Rashi वाले, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, मेष, ये राशियां जो है बहुत ही शुभ रहने वाली हैं 2021 में, यानी 12 राशियों के अच्छे योग हैं। संतान प्राप्ति के लिए आप क्या उपाय करें जिससे शीघ्र ही योग बन जाए? सर्वप्रथम आप ध्यान दें कि 2021 के लगते ही जो पहला सोमवार आए, शिवजी पर बेलपत्र और पंचामृत चढ़ाना प्रारंभ कर दें। अपने हाथ से आटे का दीपक बनाकर नियमित रूप से शिवजी पर, शिवजी के सामने जलाना प्रारंभ कर दें। यह उपाय बहुत ही प्रभावशाली है, इस उपाय को जरूर करें। शिवालय चाहे आपसे दूर हो या आप पास हो, उसमें ढिलाई ना बरतें, नियमित रूप से आप भगवान की पूजा जरूर करें। दूसरा उपाय, प्रति मंगलवार की मंगलवार को हनुमान जी के चोले चढ़ाना प्रारंभ कर दें और वहीं खड़े होकर के अपनी मनोकामना बोल करके बजरंग बाण या हनुमान चालीसा का पाठ करना प्रारंभ कर दें। ऐसा करने से शीघ्र ही संतान सुख की प्राप्ति होती है।
भगवान सूर्य देव को जल अर्पण करना। सूर्य देव का भी संतान प्राप्ति में महत्वपूर्ण स्थान होता है, इसलिए प्रतिदिन का नियम बना लें, सूर्य देव को जल अर्पण जरूर करना है। सूर्य देव को अगर आप जल अर्पण करते हैं तो शीघ्र ही संतान सुख की प्राप्ति हो जाती है। संतान प्राप्ति में आ रही सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं। अगर संतान प्राप्ति में परेशानी आ रही है तो आप कुछ बातों का ध्यान रखें, डेटों का विशेष रूप से ध्यान रखें, जो मैंने आपको जानकारी पहले दे चुका हूं। उसी हिसाब से प्रति पूर्णिमा की पूर्णिमा को, यानी पूर्णमासी जब आती है तो आप सवा दो किलो आटा अपने हाथ से दान करें, उसमें गुड़ डाल करके किसी गरीब को दान करें, अपनी मनोकामना बोल करके। प्रति वीरवार की वीरवार को गौ माता के लिए, इसलिए मैं कुछ उपाय बता रहा हूं, यह आपको 2021 के लगते ही प्रारंभ कर देने चाहिए। प्रति गुरुवार की गुरुवार, प्रति एकादशी और पूर्णमासी, अमावस्या, इन बारों को भी आप गौ माता की सेवा करना प्रारंभ कर दें। गौ माता को हरी घास, आटे का पेड़ा, रोटी, गुड़, यह सारी चीजें खिलाना प्रारंभ कर दें। और प्रति एकादशी को गौ माता को वस्त्र अर्पण करें। इससे संतान प्राप्ति की जो भी बाधाएं हैं, सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं। बहुत ही अच्छा शुभ योग बनता है। प्रति एकादशी का व्रत, अगर आप एकादशी का व्रत नहीं करते तो आप एकादशी का व्रत कर दें। प्रति पूर्णमासी को सत्यनारायण की कथा, प्रति पूर्णमासी की पूर्णमासी को सत्यनारायण की कथा सुने और पढ़ें। सत्यनारायण कथा किसी से कराए ना करा सके तो खुद ही आप सत्यनारायण भगवान की जो किताब होती है कथा की, वह पढ़ें, संकल्प करके कि प्रभु हमारी संतान की मनोकामना पूरी करें, तो इससे शीघ्र ही संतान की प्राप्ति हो जाती है। प्रतिदिन पीला टीका लगाना प्रारंभ कर दें, केसर का टीका लगाना प्रारंभ कर दें, यह बहुत ही शुभ है। ऐसा करने से जो संतान प्राप्ति की अड़चने हैं वह दूर हो जाती हैं। पक्षियों के लिए सतनजा प्रतिदिन का नियम बनाएं और जब भी आप ऑफिस जाते हैं या आप घर पर ही हैं, आपके आसपास कहीं पर भी पक्षी रहते तो उनको जो है सतनजा डालना प्रारंभ कर दें। यह बहुत ही जरूरी होता है।
अगर आप पक्षियों को सतनजा डालना प्रारंभ कर देते हैं तो शीघ्र ही आपकी संतान प्राप्ति की जो कामना है वह पूरी हो जाएगी। इससे क्या होता है कि संतान प्राप्ति की जो अड़चन है वह दूर हो जाती है और शीघ्र ही संतान प्राप्ति होती है। तो ये बहुत सारे उपाय मैंने आपको बता दिए हैं। इन उपायों को अगर आप प्रारंभ कर देते हैं तो शीघ्र ही आपकी संतान सुख की कामना पूरी हो जाएगी और भगवान के आशीर्वाद से हर मनोकामनाएं पूरी होंगी। प्रत्येक राशि वाले के संतान सुख मिलेगा और सभी की संतान प्राप्ति की कामना पूरी होगी। भगवान सूर्यदेव की कृपा से सभी राशि वालों को बढ़िया ही योग बनेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए।